भीम सेना के नेता चंद्शेखर आजाद को जिस तरह से वहां की सरकार तंग और परिशान करती कर रही है उसकी मैं घोर निंदा करता हूँ और वो वहां पर सामन्ती जुल्म और जाती के खिलाब लड़ रहे थे लोगों को संगठित कर रहे थे और इसके लिए उन पर मुकदमे किये गए उनको जेल में बंद किया गया उसमें जमानत हो चुकी है जमानत होने से के ठीक अगले ही दिन उन पर रासुका लगा करके फिर से जेल में बंद किया गया ये सरासर डेमोक्रेटिक राइट्स का जो हर नागरी को भारत के संभिधान ने दिया है उसका उलंगन है और ये सरकार की मनमानी और ताना साही प्रविर्ती का परिचायक है लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि इस तरह की जुल्म और जाती से जो दलित हैं जो कमजोर तबकों के लोग हैं गरीब हैं पिछड़े हैं वो किसी धर्म के मानने वाले हों उन पर उनको जादे दिन तक दबाया नहीं जा सकता है और पार्लैमेंट खुलेगा तो मैं अगर तब तक MP रहा मुझे हटाने की कोशिस हो रही है हमारी भी आवाज महां बंद करने की कोशिस हो रही है लेकिन मैं तब तक अगर MP रहा तो मैं पार्लैमेंट में भी सवाल को उठाऊंगा और इस तरह से हम कहना चाहते हैं पूरे देश के लोगों से जितने भी इंसाफ पसंद लोग हैं नय प्रिय लोग हैं उनसे हमारी गुजारी से तमाम पार्टियों संगठोनों और नेताओं से की इसकी निंदा की जाए उसी जहा के सहारन पूर के चंद से खर अजाद हैं वहाँ पर जो एस पी को वहाँ भाजपा के नेता ने धम किया दी उनके घर पर हमला किया उन लोगों के खलात तो इस तरह का काम नहीं हो रहा है काम तो वैसे लोगों को रासुका में बंदोना चाहिए जो खुले आम दंगा फसाद करते हैं खुले आम लोगों के साथ गरीब लोगों के साथ मार ट्वीट करने का काम करते हैं उन पर ये रासुका लगना चाहिए तो यह जुर्म करने वाले जात्ती मनमानी करने वाले लोग कोई हमेशा रहने वाले नहीं है यह गलत नजीर पेश कर रहे हैं और इसको सब हर तरह के लोगों को इसकी मिन्दा करनी चाहिए और इसके खलाब उठ करके खड़ा होना चाहिए Thank you An schönr Satar